सबसे फास्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें फर्स्ट इंडिया यूट्यूब और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आगे इस बीच एक बार फिर से अहम खबर से आपको रूबरू करवा देते हैं। बीकानेर के नोखा से बड़ी खबर, जहां पेट्रोल डालकर तीन से चार लोगों को जिंदा जलाने का प्रयास किया गया है। दस से पंद्रह असामाजिक तत्वों ने किया है जानलेवा हमले का प्रयास और नोखा के डूडी हाउस के पीछे की घटना बताई जा रही है। नोखा पुलिस पहुंची है घटनास्थल पर। तो इस वक्त की बड़ी खबर बीकानेर से, जहां पेट्रोल डालकर तीन से चार लोगों को जिंदा जलाने की कोशिश हुई है और ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। झुलसे हुए लोगों को फिलहाल अस्पताल लाया गया है, वहां उनका इलाज चल रहा है। दस से पंद्रह असामाजिक तत्वों पर आरोप है कि उन्होंने जिंदा जलाने की कोशिश की, लेकिन क्या वजह रही है ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है। क्या आपसी रंजिश थी या फिर कोई और मामला, ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है। लेकिन नोखा के डूडी हाउस के पीछे की घटना बताई जा रही है। फिलहाल नोखा पुलिस मौके पर पहुंच गई है। तो First India News पर ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें, जहां झुलसे हुए लोगों को अस्पताल लाया गया है, उनका इलाज चल रहा है। इसी खबर पर और ज्यादा बातचीत के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी संजय जुड़ गए हैं। संजय, सबसे पहले तो ये बताइए कि जो लोग झुलस गए उनकी हालत कैसी है और क्या वजह अभी तक निकलकर सामने आई है?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं जो तीन लोग इसमें झुलसे हैं जिसमें से एक की हालत है वो गंभीर बनी हुई है। अगर पूरे घटनाक्रम की बात की जाए तो ये ये जो लोग है वो कैंपर में बैठे हुए थे। बताया जा रहा है सोमानी हॉस्पिटल के पास की ये घटना है। कुछ लोग दो गाड़ियों में सवार होकर आए, उन्होंने पेंट जो कैंपर गाड़ी थी उस पर पेट्रोल उड़ेल कर उन्हें जला, जिंदा जलाने का कहीं ना कहीं प्रयास किया। इस पूरी घटना में तीन लोग है वो झुलसे हैं, जिसमें से एक की हालत है वो गंभीर बनी हुई है।
हम्म
फिलहाल घटनास्थल पर पुलिस है वो मौके पर पहुंची है। नौका थानाधिकारी भगवान साई मीणा है वो भी मौके पर पहुंचे हैं। हालांकि इस बात का पता लगाया जा रहा है कि ये घटना किसके चलते हुई। संभवतः माना जा रहा है कि आपसी रंजिश को लेकर ये घटना हुई है, लेकिन फिलहाल जो झुलसे हुए लोग हैं उनको नोखा चिकित्सालय में ले जाया गया है, जहां पर उनका उपचार है वो चल रहा है।
हम्म
नोखा पुलिस है वो पूरे मामले की पड़ताल है वो कर रही है।
संजय, दस से पंद्रह लोग जो असामाजिक तत्व बताए जा रहे हैं, क्या उनमें से भी किसी को आइडेंटिफाई कर पाई है पुलिस या कोई मौके से सबूत जुटा पाई है?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं नोखा पुलिस है वो मौके पर पहुंची है। जो आसपास के जो लोग हैं, प्रत्यक्षदर्शी है, उनसे इस घटना के बारे में पूछताछ की जा रही है। इसके साथ ही जो लोग झुलसे हैं उनसे भी इस बारे में पूछताछ है वो की जा रही है कि ये लोग कौन थे जिन्होंने इस तरह से खुलेआम एक कैंपर गाड़ी पे पेट्रोल डालकर जो उसमें लोग बैठे हुए थे उनको जिंदा जलाने का प्रयास है वो किया।
हम्म चलिए, शुक्रिया आपका संजय पारेख इस जानकारी के लिए। तो आपको बता दें कि पुलिस मौके पर पहुंच गई है और छानबीन की जा रही है। आपसी रंजिश से जुड़ा हुआ ये मामला फिलहाल देखा जा रहा है। आपको बता दें कि जो तीन लोग इसमें से झुलसे हैं उसमें से एक की हालत फिलहाल गंभीर बनी हुई है। खबरें भी और भी हैं, फिलहाल यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।